नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। आज मैं बात करने वाला हूं बिहार मेधा छात्रवृत्ति 2020 की, जो इस चैनल पे पहली वीडियो है मेधा छात्रवृत्ति बिहार वालों के लिए। तो यहां पे बिहार मेधा छात्रवृत्ति 2020 की बात करने जा रहे हैं कि जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किया है वो जल्दी से अप्लाई करें। सभी जाति के छात्र छात्राएँ यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, चाहे वो बिहार के किसी भी जिले के हैं, ठीक है। और ये भूल जाइए कि वो मैट्रिक पास है या इंटर पास है, सभी लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा वीडियो, क्योंकि दस हज़ार रुपये आपको सभी को आसानी से मिल रहा है यहाँ पे बिहार मेधा छात्रवृत्ति 2020 के तहत। तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, जो भी बिहार के किसी भी जाति के हैं, यहाँ पे टेंशन नहीं लेना है कि जनरल है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, किसी भी जाति धर्म निरपेक्ष के आधार पर ये छात्रवृत्ति नहीं है। सभी जाति को बराबर, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, सभी जाति को बराबर मिल रहा है, छात्र एवं छात्राएं दोनों को। तो वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। चैनल पर पहली बार हो तो आपको पता है कि छात्रवृत्ति की सबसे पहले न्यूज यहीं पर मिलती है। तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। बेल आइकन क्लिक करना नहीं भूलिएगा, बेल आइकन क्लिक कीजिएगा तभी आपको वीडियो की सारी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। आइए वीडियो की शुरुआत जल्दी से कर लेते हैं। देखिए, अगर बिहार में छात्रवृत्ति की बात करें तो बिहार में छात्रवृत्ति बहुत तरह की मिलती है। एक होता है मैट्रिक प्रोत्साहन राशि, जो को पता है कि वो मिलता है बिहार ई कल्याण के तहत। फिर होता है आपका इंटर पास गर्ल्स एवं बॉयज़ को मिलता है, ठीक है। फिर एनएसपी का भी चल रहा है, वो भी चल रहा है। लेकिन यहाँ पर ये राष्ट्रीय आयशा मेधा छात्रवृत्ति है, ये ये भी आपकी बिहार में मिलती है। तो यहाँ पर राष्ट्रीय आयशा मेधा छात्रवृत्ति 2020 में चार हज़ार उनासी छात्र यहाँ पे पास हो गए हैं और आवेदन नहीं करने वाले छात्रवृत्ति से हो जाएंगे वंचित। यानी जो यहाँ पे आवेदन नहीं करेंगे उन्हें स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी, साफ साफ यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो आर्टिकल आया है, न्यूज आर्टिकल है ये, कि राष्ट्रीय आयशा मेधा छात्रवृत्ति 2020 के लिए छात्र पास तो हो गए हैं, यानी छात्र पास में उन्हें पता भी ध्यान से नहीं है कि, लेकिन छात्रवृत्ति के लिए अभी तक आवेदन नहीं किया है। आवेदन नहीं करने वाले को छात्रवृत्ति नहीं मिल पाएगी, ठीक है। एस सी, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है S C E R T, ठीक है। S C E R T की माने तो इस छात्रवृत्ति के लिए बिहार से कुल चार हज़ार उनासी छात्र और छात्राएं उत्तीर्ण हुए। यानी बिहार से उत्तीर्ण होने वाले की संख्या कितनी है, तो चार हज़ार उनासी छात्र और छात्राएं बिहार से उत्तीर्ण हुए हैं। लेकिन आवेदन भले तीन हज़ार छात्रों ने किया है, चार हज़ार उनासी पास हुए हैं और आवेदन किए हैं कितना, तीन हज़ार छः, ठीक है, तीन हज़ार छः। लेकिन किसका एक्सेप्ट कित, कितना का हुआ है, तो मात्र छः सौ चौवन लोगों का ही एक्सेप्ट हुआ है, बाकी का रिजेक्ट हुआ है। कारण
डाउटनट बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको इस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, Bihar, UP, Maharashtra, Rajasthan, MP किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE NEET या क्लास सिक्स से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब डाउटनट ऐप पर या फिर कोई भी subject हो, physics, chemistry, biology, math, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए चल रही है English और Hindi Medium में Live Classes, यानी आप पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर।
तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे डॉट नेट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डॉट नेट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
और वही जो रिन्यूअल किए हैं वही राष्ट्रीय आय सह मेधा छात्रवृत्ति के 2019 और 2018 के छात्रों का रिन्यूअल भी करना था और उसमें 2824 छात्र में मात्र 727 छात्रों ने किया है। जबकि यहाँ पे वीडियो इतना ज़्यादा दिया जाता है फिर भी लोगों को पता नहीं क्यों नहीं करते हैं। वही 727 में केवल 12 छात्र, यहाँ देखिए 727 सीट में मात्र 12 छात्र का आवेदन एक्सेप्ट हुआ है। ज्ञात हो कि राष्ट्रीय आय मेधा छात्रवृत्ति में आठवीं में पढ़ रहे सरकारी स्कूल के छात्र भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और आपको ये भी बता दें कि यहाँ पे इस परीक्षा का आयोजन NCERT के निर्देश पर SCERT द्वारा किया जाता है, ठीक है। अब बहुत लोगों को तो इसकी जानकारी भी नहीं होती है कि मेधा छात्रवृत्ति का एग्ज़ाम कब होता है। बहुत इजी पेपर होता है। इस परीक्षा का आयोजन NCERT के निर्देश पर, यानी NCERT का ही सिलेबस होता है और SCERT द्वारा किया जाता है। परीक्षा में सफल होने के बाद छात्रवृत्ति की राशि के लिए आवेदन करना होता है, इसके बाद ही राशि मिलती है। इसमें सालाना बारह हज़ार राशि बारहवीं तक पढ़ाई के लिए दी जाती है, यानी देख सकते हैं बारह हज़ार रुपये की राशि बारहवीं तक दी जाती है, ठीक है। और कभी-कभी ये राशि थोड़ी कम भी होती है तो वहाँ पे दस हज़ार रुपये तक जो है वो बारहवीं तक पढ़ाई के लिए आपको मिल जाती है, जो कि बहुत अच्छी स्कॉलरशिप होती है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि आवेदन की तिथि जो है वो आपका तीस तक बढ़ी है। छात्रवृत्ति के लिए आवेदन की संख्या बहुत कम होने के कारण NCERT, ठीक है, कि आवेदन करने की तिथि 30 नवंबर तक बढ़ा दी है। पहले यह तिथि 30 अक्टूबर तक थी, लेकिन नवंबर में चूंकि दीपावली और छठ होने के कारण स्कूल बंद रहेंगे, ऐसे में स्कूल प्रशासन को जल्द से जल्द आवेदन करना होगा। आवेदन नहीं होने पर छात्र इस छात्रवृत्ति से वंचित हो जाएंगे। तो आपको जो है ये ऑनलाइन नहीं करना है, आपको स्कूल से कैंडिडेट जो भी यहाँ पे है सभी को वहाँ पे स्कूल से जाके मिलना है, ठीक है। 3006 आवेदन हुए थे, जिसमें मात्र छः सौ चौवन लोगों को ही स्वीकृत हुआ है। बाकी लोगों को यहाँ पे क्या कर दिया गया है, रिजेक्ट कर दिया गया है, जिन्हें पता भी नहीं है। तो जल्दी से आप लोग अपना चेक कीजिए और इस चैनल पे बने रहिए। इस चैनल पे आपको स्कॉलरशिप की सभी अपडेट दी जाती है, सभी अपडेट, ठीक है। तो बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिएगा, तभी आपकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएगी, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।